हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? Hope Hai Guys आप सब ठीक होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गूगल के एक नए Feature के बारे में, जिसका नाम है Google Nearby Share. इस Feature को यूज़ करके आप इजीली अपने एंड्रॉयड मोबाइल से कोई भी ऐप को दूसरे एंड्रॉयड मोबाइल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि गाइस इसके लिए जो है आपको कोई भी थर्ड पार्टी ऐप इंस्टॉल नहीं करनी पड़ेगी और साथ ही साथ जो है आप बिना internet को यूज़ किए हुए एक ऐप को दूसरे जो एंड्रॉयड मोबाइल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये Feature जो है आपको गूगल प्ले स्टोर पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम पूरा एक्सप्लेन करके बताएंगे कि किस तरह आप इस Feature को यूज़ कर सकते हैं। इससे पहले गाइज अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसमें लेटेस्ट डील्स और अपडेट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके साथ ही साथ गाइज अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो यार चैनल को subscribe कर दीजिए और इसका बेल आइकन बटन दबा दीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस मैं हमेशा आपके लिए लेके आती रहूंगी। तो करते हैं गाइज अपनी वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले गाइज आपको जो है अपने गूगल प्ले स्टोर में चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद देखिए आपको यहाँ पे थ्री डॉट की ऑप्शन मिल रही है, इस पे आपने क्लिक करना है। उसके बाद जो है माई ऐप्स एंड गेम्स वाली ऑप्शन पे चले जाना है आपने। उसके बाद जो है लास्ट में देखिए आपको शेयर की ऑप्शन मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो है आपने सेंड पे क्लिक करना है। सेंड पे क्लिक करने के लिए गाइस यहाँ पे जो है आप कोई भी ऐप इजीली यहाँ से सेंड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पहले मैं जो है ऊपर मेरा वाईफाई ऑन है, मैं इस वाईफाई को ऑफ कर देती हूँ। वाईफाई को ऑफ कर लेने के बाद गाइस यहाँ पे जो है मैं कोई भी एक ऐप को जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेती हूँ। जैसे कि एग्जांपल के लिए यहाँ पे मैंने लिंक्डइन को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जस्ट यहाँ पे एरो पे आपने क्लिक कर देना है। अब गाइस आपको जो है दूसरे मोबाइल में जिसमें आपने ये ऐप ट्रांसफर करनी है सेम वहां पे जाके जो है आपने रिसीव की ऑप्शन आपको मिल जाएगी। ये देखिए दूसरे जो मोबाइल में है आपको यहाँ पे मेरे रिसीव की ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देती हूँ। रिसीव के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए Redmi Note 7s आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो इस वाली जो है मोबाइल को यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जो है आपको एक कोड आएगा, रेडी टू रिसीव का जो है कोड आएगा, आपने वो जो है रिसीव कर लेना है यहाँ से। तो यहाँ पे जो है मैं रिसीव पे क्लिक कर देती हूँ। रिसीव पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे जो है मेरी ऐप ट्रांसफ़र हो रही है। तो इस जो Feature को ईजिली यूज़ करके आप कोई भी ऐप एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और बिना internet को यूज़ किए हुए गाइस। तो देखिए गाइस एक सेकंड में जो है मेरी ऐप ट्रांसफ़र हो गई है और सबसे बड़ी बात है ये बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है। तो इस वीडियो में पूरा मैंने जो है आपको एक्सप्लेन करके बता दिया है कि किस तरह जो है आपने इस Feature को यूज़ करना है।
Hope Hai Guys video आपको पसंद आई होगी। गाइस अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। गाइस आपके एक ही लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। अभी के लिए इतना ही गाइस, बाय बाय।